हेलो दोस्तों, Power Plant Guide में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि Draft क्या होता है, ये कितने टाइप्स के होते हैं और इसका बॉयलर में यूज क्यों किया जाता है। इस वीडियो में हम लोग Natural Draft को डिटेल में देखेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो Natural Draft जो कि चिमनी के द्वारा क्रिएट किया जाता है, जहां पर फर्नेस के हॉट फ्लू गैस और आउटसाइड में जो एटमॉस्फेरिक कोल्ड एयर है उसके डेंसिटी डिफरेंस के कारण ये नेचुरली क्रिएट होता है, जिससे बाहर की कोल्ड एयर ऑटोमेटिक फर्नेस में इन करती है और कंबशन के बाद चिमनी के थ्रू बाहर निकल जाती है। तो इस तरह के Draft को Natural Draft कहा जाता है, जिसका फार्मूला होता है D equal to H bracket में D A minus D F, जहाँ पर D का मतलब होता है Draft, H का मतलब हो गया हाइट ऑफ the chimney और डी ए का मतलब हो गया density of cold atmospheric air जो कि आउटसाइड में होता है, और डी एफ का मतलब हो गया density of hot flue gas जो कि इस चिमनी से बाहर निकलता है। तो चिमनी के अंदर जो हॉट फ्लू गैस होता है उसका डेंसिटी लो होता है और बाहर में जो एटमॉस्फेरिक कोल्ड एयर होता है उसका डेंसिटी हाई होता है, जिसके कारण एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है और हाई डेंसिटी की एयर फर्नेस में इन करती है और चिमनी के थ्रू बाहर निकल जाती है। तो अब बात आता है कि इस चिमनी में जो हॉट फ्लू गैस है उसकी डेंसिटी कम कैसे होती है। तो हम लोग जानते हैं कि हम लोग किसी भी फ्लूइड को अगर गर्म करेंगे तो उसकी डेंसिटी कम होती है। जैसे आप घर में अगर वाटर को गर्म करते हैं तो वाटर की डेंसिटी पहले हाई होती है, लेकिन जब उसको गर्म कर देंगे वो स्टीम बन जाएगा तो उस समय उसकी डेंसिटी लो हो जाती है। इसको और भी बेहतर से समझने के लिए हम लोगों को प्रेशर, डेंसिटी और टेम्परेचर में क्या रिलेशन होता है उस चीज़ को समझना होगा, ताकि ये Natural Draft जो है वो क्रिएट कैसे होता है वो हमें अच्छे से समझ में आ जाए। तो इसको हम लोग गैस कांस्टेंट इक्वेशन से आसानी से समझ सकते हैं। गैस कांस्टेंट इक्वेशन होता है P V equal to M R T, जहां पर अगर V को इस तरफ लाएंगे तो P equal to हो जाएगा M by V R T. यहाँ पे M by V मतलब मास पर यूनिट वॉल्यूम को हम लोग डेंसिटी कहते हैं, जिसको रो से डिनोट किया जाता है। तो इस M by V के जगह हम लोग रो पुट कर सकते हैं। तो इस एक्सप्रेशन से आप देख सकते हैं कि प्रेशर जो है वो डेंसिटी का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब अगर डेंसिटी कम होगा तो प्रेशर भी कम होगा, अगर डेंसिटी बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ेगा। लेकिन अगर यहाँ पे टेम्परेचर और डेंसिटी के बीच में रिलेशन देखेंगे तो ये आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। मतलब अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो डेंसिटी कम होगा और अगर टेम्परेचर कम होगा तो डेंसिटी बढ़ेगा। तो चिमनी में चूंकि हॉट फ्लू गैस हम लोग एग्जिट करते हैं एटमॉस्फेयर में, तो यहाँ पे इसकी डेंसिटी कम होती है और बाहर में जो कोल्ड एयर है उसकी डेंसिटी हाई होती है, जिसके कारण से एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है और बाहर का जो कोल्ड एयर है वो फर्नेस में इन करता है और चिमनी के थ्रू बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से डेंसिटी डिफरेंस के कारण Natural Draft ऑटोमेटिक जनरेट होता है। अब ये जो Natural Draft होता है वो कई बातों पे डिपेंड करता है, जिसके कारण इसको सिर्फ लो कैपेसिटी बॉयलर में ही यूज कर सकते हैं। तो देखते हैं इसके कुछ एडवांटेज और Disadvantage को, जिसमें इसका पहला जो एडवांटेज है It does not require any external power, मतलब जो चिमनी है वो कोई भी एक्सटर्नल पावर नहीं लेता है। जैसा कि Mechanical Draft में फैन लगे होते हैं, इसमें ऐसा कुछ नहीं लगा होता है, जिसके कारण ये कोई भी पावर कंज्यूम नहीं करता है। इसका जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है वो लो होता है। Maintenance cost is low. Chimney में चूँकि कोई भी मैकेनिकल इक्विपमेंट नहीं होता है तो इसका जो मेंटेनेंस भी होता है वो बहुत कम होता है। बहुत हुआ तो साल दो साल में चिमनी का बस कलर कर दिया जाता है, बस इसी तरह का छोटी मोटी इसमें खर्च आती है। अच्छा, चिमनी का जो कलर किया जाता है वो रेड और वाइट स्ट्रिप में किया जाता है, ऐसा क्यों, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट है it prevent air pollution at ground level. तो ये चूँकि चिमनी का हाइट काफ़ी होती है तो इससे जो फ्लू गैस निकलते हैं और उसमें जो डस्ट होते हैं वो क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में काफ़ी ऊंचाई में फैलते हैं, जिसके कारण से क्या होता है कि ग्राउंड लेवल में पॉल्यूशन जो होता है वो प्रिवेंट होता है। नेक्स्ट है इसका जो लाइफ होती है वो लॉन्ग होती है। तो जैसा कि हम लोग ने देखा था कि चिमनी में कोई भी Mechanical पार्ट नहीं होती है, जिससे क्या होता है इसका जो लाइफ होता है वो काफ़ी दिन तक होता है। तो ये हो गए कुछ इसके एडवांटेज। अब इसके कुछ Disadvantage को देख लेते हैं। तो पहला है इट डेवलप लो Draft. तो चिमनी के द्वारा हम लोग लो Draft को क्रिएट कर सकते हैं, लगभग 10 टू 20 एम एम डब्ल्यू सी ही क्रिएट किया जा सकता है। अगर इससे ज़्यादा अगर Draft क्रिएट करना पड़ता है तो इसके लिए आर्टिफिशियल Draft की ज़रूरत पड़ती है। तो चूंकि इसमें Draft जो होता है वो लो क्रिएट होता है, इसलिए इसे लो कैपेसिटी बॉयलर में ही यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट है decrease draft if outside atmospheric air temperature increase. अगर बाहर का आउटसाइड एयर टेम्परेचर अगर बढ़ जाएगा तो क्या होगा, बाहर का भी जो डेंसिटी है वो कम हो जाएगा, जिससे क्या होगा कि यहाँ का जो हमें डेंसिटी डिफरेंस मिल रहा था वो हमें कम मिलेगा, जिसके वजह से Draft भी हमारा घटता जाएगा। नेक्स्ट है combustion is poor due to less draft. अब इसमें चूंकि 10 टू 20 एम एम डब्ल्यू सी ही Draft क्रिएट होता है, जिसके कारण कंबसन जो होता है यहाँ पे पुअर होता है। नेक्स्ट है हीट लॉस मोर। तो हम लोग जानते हैं कि जो Natural Draft क्रिएट करने के लिए हमें डेंसिटी डिफरेंस चाहिए, जिसके वजह से इस यहाँ पे जो हम लोग फ्लू गैस को डिस्चार्ज करते हैं उसका कुछ ना कुछ टेम्परेचर होता है, लगभग 250 से 260 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जिसके कारण इस फर्नेस में जो भी हम लोग कंबशन करते हैं उसका 20% हमारा हीट लगभग लॉस हो जाता है। तो ये भी एक कारण है कि हम इसे बड़ों प्लांटों में यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इससे बॉयलर का एफिशिएंसी डिक्रीज होगा। नेक्स्ट है it not suitable for fluctuating load condition. अगर मान लीजिए बॉयलर का Draft हमें घटाना बढ़ाना हो तो उस समय क्या होगा कि हम Natural Draft पे डिपेंड नहीं रह सकते, क्योंकि Natural Draft जो होता है वो एटमॉस्फेरिक कंडीशन पे वर्क करता है, जिसको हम लोग खुद से कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए जब हमें लोड को घटाना है बढ़ाना है तो उस समय हमें Draft को भी एडजस्ट करना पड़ता है, जिसके कारण से जहाँ पे लोड का अप डाउन का डिमांड होता है वहाँ पर इस Natural Draft का यूज नहीं कर सकते हैं।
तो ये रहे ऑल ओवर कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज और Natural Draft कैसे क्रिएट होता है। I think कि आपका क्लियर हो गया होगा। तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए नॉलेजफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए नॉलेजफुल रहा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह के नॉलेजफुल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।